Can a neutral body produce electric field, exemplify. क्या न्यूट्रल बॉडी, न्यूट्रल, अब न्यूट्रल का मतलब तो पता ही है भाई, ना तो उसमें निगेटिव चार्ज है और ना ही उस पर पॉजिटिव चार्ज है। तो क्या न्यूट्रल बॉडी जिस पे कि कुछ भी नहीं हो, क्या उस पे कोई पॉसिबल है? जय हिंद दोस्तों, तो क्या हाल है, आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, आप सब अपने अपने एग्जाम की तैयारी में लगे होंगे। तो जैसा कि दोस्तों आप सब अपने स्क्रीन पर देख सकते हो, आज के इस वीडियो में हम लोग Class 12th Physics के चैप्टर 1, Physics Chapter 1 के टोटल 5 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। 5, इससे पहले भी आपने ऐसे क्लासेस की होंगी जिसमें कि हमने Class 12th Physics के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने करा रखे हैं विथ पीडीएफ, जिसका कि पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर, टेलीग्राम आपका एजुकेशनल वर्क्स नाम से बना हुआ है, एजुकेशनल वर्क्स नाम से आपका टेलीग्राम बना हुआ है, वहाँ पे आपको ऐसे पूरा का पूरा पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है। वो आपके ऊपर है कि आप हिंदी में या इंग्लिश में, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आपको ऐसे पीडीएफ अवेलेबल है। जैसे कि आप देख सकते हो, पहला पेपर अगर आपका इंग्लिश का है तो दूसरा में सेम Question हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है, और ये पीडीएफ के तौर पर आपको पूरा का पूरा दे दिया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जो सेक्शन चल रहा है आखिरी के कुछ पहलू में हम लोग एंट्री कर चुके हैं, ठीक है। 5 से 10 क्वेश्चंस और इस चैप्टर से होंगे, उसके बाद फिर एक भी Question होने वाला नहीं है। तो लास्ट क्लास में आपने 20 Question तक कर लिया था, लास्ट क्लास में हमने 20 Question तक कवर अप करा दिया था, सॉरी 25 Question तक कवर अप करा दिए थे, हाँ 24 क्वेश्चंस। आज हम लोग 25 Question नंबर को देखेंगे और इसके बाद से 25 टू 30 Question को कवर अप करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो कि आज के इस वीडियो का 25 नंबर Question पहला आपके स्क्रीन पर है, वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। और इंस्टाग्राम पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, एजुकेशनल वर्क्स, वहाँ पर भी आप ऐसे जुड़ सकते हैं, हमसे कोई भी सवाल कर सकते हैं। तो देखिए Question नंबर जो 25 है, state and explain the superposition principle for electric fields. एक इंपॉर्टेंट Question है, ये 2010 में नहीं 2014 में भी ये पूछा हुआ है, ठीक है, 2016 में भी, 2020 या 18 के आसपास भी पूछा है। बहुत इंपॉर्टेंट Question में से एक है, बस इतना याद रखिएगा। आपको एक्सप्लेन करना है superposition principle for electric fields, बहुत इंपॉर्टेंट Question में से एक है। चलिए क्या होता है, देखिए, electric field at a point due to number of charges equal to vector sum of electric field. देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड किसी भी पॉइंट पे, ठीक है, किसी अमाउंट, किसी भी नंबर ऑफ चार्ज का इक्वल होता है वेक्टर सम के उसके इलेक्ट्रिक फील्ड के, ठीक है। Produced by these charges individually, जब हम लोग इसको इंडिविजुअली करते हैं तो E equals to E one plus E two plus E three dot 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 E N तक जितना भी है, और इसी को आप ऐसे कह सकते हैं क्या, Superposition principle of electric fields. Question number आते हैं हम लोग अब 26 के तरफ। तो कहता क्या है, क्या ना neutral body produce electric field, exemplify. क्या न्यूट्रल बॉडी, न्यूट्रल, अब न्यूट्रल का मतलब तो पता ही है भाई, ना तो उसमें निगेटिव चार्ज है और ना ही उस पर पॉजिटिव चार्ज है। तो क्या न्यूट्रल बॉडी जिसपे कि कुछ भी नहीं हो, क्या उस पे कोई पॉसिबल है कि वो ऐसे चार्ज को प्रोड्यूस कर सके? उसको आप एग्जाम्पल के साथ बताइए। यस, तो इसका आंसर होगा yes, a neutral body can produce electric field. Neutral body जो होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोड्यूस कर सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर electric dipole consist of two equal and opposite charges. जानते होंगे इक्वल, अ, जो आपका इलेक्ट्रिक डायपोल होता है ना, दो है सही, इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस को क्या करता है, कंटेन करता है। तो इसीलिए equal and opposite charge, equal कहने का मतलब अगर प्लस वन ले रहा है तो उधर माइनस वन ले रहा है, तो देख भाई प्लस माइनस माइनस यानी कि खत्म, चार्ज तो हो गया जीरो, लेकिन ये पोजेस तो कर रहा है ना, इसलिए कहा कि आपका ये प्रूफ होता है कि न्यूट्रल बॉडी पे चार्ज होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोड्यूस कर सकता है, और इसका एग्जाम्पल है इलेक्ट्रिक डायपोल। कोई दिक्कत? चलिए हमारे प्यारे दोस्त Question number 27, what is SI unit of electric dipole moment. एक इंपॉर्टेंट Question है, देख सकते हो 2014 2015 में लगातार पूछा है, ठीक है, और काफ़ी 2-4 साल हो गया नहीं पूछा है, लेकिन हाँ चांसेस है 2023 में आपसे पूछ सकता है। इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट हम लोग को पता है, इलेक्ट्रिक डायपोल पी से हम लोग इंडिकेट करते हैं, उसका होता है क्यू इंटू टू एल, यानी कि चार्ज इंटू डिस्टेंस, और उसके बाद कूलम मीटर, सेंटीमीटर में लिखो या फिर मीटर में। तो एसआई यूनिट जो हमारा होता है इलेक्ट्रिक डायपोल का, वो होता है कूलम्ब मीटर। क्या होता है? कूलम्ब मीटर। चलिए Question नंबर 28 कहता है an electric dipole is placed in uniform electric field, show that it will not execute translatory motion. MVVI है, MVVI है, मिस मत कीजिएगा। एक इलेक्ट्रिक डायपोल देख सकते हो, माइनस चार्ज इधर प्लस चार्ज, इलेक्ट्रिक डायपोल रखा हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस में, ठीक है। तो आपको बताना है कि एग्जीक्यूट करेगा ट्रांसलेटरी मोशन या नहीं। तो देख मेरे भाई, इलेक्ट्रिक डायपोल हमारा कहाँ रखा हुआ है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई में। फोर्स क्या है, force in minus Q charge. देखिए एफ वन पे क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ एफ वन देखिए तो यहाँ एफ वन है ना और ये एफ टू है। तो देख मेरे भाई एफ वन का लग रहा है डायरेक्शन, देखो इस साइड में फोर्स लगा रहा है, इस साइड में, एफ टू का इस साइड में, ठीक है। तो यहाँ चलिए आते हैं हम लोग अपने Question पे। कहता है एफ वन हमारा क्यू ई अपोजिट डायरेक्शन में होगा ई के। देखिए ई हमारा इस साइड में, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा इस साइड में है, इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा इस साइड में है, तो एफ वन हमारा उसके अपोजिट है। तो देखिए वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, ये समझ गए, ठीक है, प्लस क्यू चार्ज पे। और एफ टू हमारा भी ऑपोजिट डायरेक्शन में क्योंकि ये माइनस में है। चलिए नेक्स्ट, तो टोटल नेट आपका क्या हो जाएगा, बता चुके हैं दोनों का अपोजिट डायरेक्शन, इसके कारण से जीरो, तो इसीलिए आपका डायपोल आपका क्या करेगा, एग्जीक्यूट नहीं करेगा।
Question number 29, ध्यान से देखिएगा। How does the electric field due to an electric dipole change with distance? कैसे इलेक्ट्रिक, अ, फील्ड जो है ना वो आपका इलेक्ट्रिक डाइपोल के द्वारा चेंज कर लेता है अपना डिस्टेंस को। Electric field due to an electric dipole in an axial position, ठीक है, एक्सियल पोजीशन का हम लोग को पता है, ई एक्सियल हमारा होता है two pi E four by epsilon और आर क्यू। ई एक्सियल पे हमारा जब निकलेगा तो A, A by one, A one by R cube, ठीक है। Electric field due to an electric dipole in equatorial position, equatorial position में निकालना है तो इक्यू, इक्विपोटेंशियल सरफेस का हम लोग को पता है कि P by four pi epsilon और आर क्यू होता है। इसी तरीके से इक्विपोटेंशियल सरफेस का निकाले तो दोनों इक्वेशन हमारे पास आ गया। तो जब दोनों इक्वेशन को सॉल्व करें तो आता है final E into A by A1 by R cube. Hence electric field due to an electric dipole is indirectly proportional to the cube of the distance. Electric dipole आपका किसका होता है इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो क्यूब ऑफ डिस्टेंस। कोई दिक्कत? Question नंबर 30 देखिएगा। In which direction will a dipole rotate in an electric field? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको VVI टिक कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट Question में से एक है। किस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में आपका जो डाइपोल है वो रोटेट करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड में? तो हमारे प्यारे दोस्त इलेक्ट्रिक डाइपोल जो है ना वो रोटेट करेगा किस चीज़ पे, देखिए, so that the smaller angle between P यानी कि electric dipole moment and electric field decreases when angle between P and E will be zero, it will stop its rotation. तो जब जीरो हो जाएगा ना तो अपना रोटेशन क्या करेगा, रोक देगा। तो ये था हमारा Question नंबर 30। इसके बाद का जो हमारे Question चलने वाले हैं प्यारे दोस्त 31 से लेकर के 35 तक में, सॉरी 31 ही Question है, तो 31 भी देख ही लीजिए, क्या इसको भी छोड़ना, फिर ऐसे लास्ट क्लास ख़त्म कर लेते हैं इसको। तो नहीं, सारे के सारे अलग-अलग Question है, वो मिक्स हो गए तो नहीं है, दो ही, दो वीडियो, एक वीडियो इसका और आएगा। 31 में ही आपके दो Question बनने वाले हैं, तो एक वीडियो इसको और आएगा, ठीक है। थोड़ा सा मिसप्रिंट है तो इसका ऐसे दोबारा से आपका आएगा। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, आशा करते हैं कि यहाँ तक में कोई दिक्कत ना हो। अगर कोई डाउट हो ना तो नीचे कमेंट करके पूछ लेना। टेलीग्राम पे भी ऐसे हमें पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी एजुकेशनल बॉक्स, टेलीग्राम पे भी एजुकेशनल बॉक्स, वहाँ पे भी आप सवाल कर लेना। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आशा करते हैं आज के Physics का क्लास आपको ऐसा समझ में आया होगा। अगले वीडियो में मिलेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली केमिस्ट्री या फिर बायोलॉजी का होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी मेरा भी कुछ एग्जाम वगैरह चल रहा है, इसके तहत ऐसे जो आपका रेगुलर के 3 वीडियोस थे वो नहीं आ पा रहे, रेगुलर के सिर्फ और सिर्फ अभी एक वीडियो ही आ रहा है। तो जैसे मेरे एग्जाम फिनिश हो जाएंगे तो आपको रेगुलर के 3 वीडियोस मिल जाएंगे। अब प्लस अगस्त मंथ से आपका इंग्लिश और हिंदी भी स्टार्ट कर दिया जाएगा, तो मतलब रेगुलर आपको 5 वीडियोस मिला करेंगे पांचों सब्जेक्ट के। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका हमारे सूर्य पर अपना बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, 2023 एग्जाम की तैयारी करते रहिए जम करके। मिलते हैं अगले वीडियो में।